हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है मेरे चैनल में। तो चलिए आज कुछ नया बनाते हैं। Ganesh chaturthi आने वाली है तो मैंने तो भगवान के भोग के लिए उनके फेवरेट, उनके पसंदीदा मोदक बनाकर तैयार कर लिए हैं। तो क्या आपने भी किए हैं? अगर नहीं तो चलिए कर लीजिए, आप भी देखिए रेसिपीज़ आगे। मैं बनाने जा रही हूँ मूंग दाल मोदक, चॉकलेट मोदक और खजूर मोदक और नारियल मोदक। तो मैंने ली है मूंग की दाल धुली हुई एक कटोरी, उसको एक बार पानी से धुलकर साफ़ कर लिया है। कपड़े में डालकर अच्छे से पोंछ लेंगे जिससे ये सूख जाएगी। और फिर इसके बाद एक कढ़ाई में एक चम्मच घी डाला है और इस मूंग दाल को अच्छे से भूना है जब तक कि ये गोल्डन नहीं हो जाती है। इसको धीमी आंच पर भूनिएगा, नहीं तो ये बाहर से पकी लगेगी और अंदर से कच्ची रह जाएगी। जब अच्छे से भुन जाए तो इसको निकाल कर उसी कढ़ाई में हम लेंगे खरबूजे के बीज, उनको भी भून लिया है। और मिक्सी में टेस्ट अकॉर्डिंग चीनी लीजिएगा, जितना आप मीठा खाते हैं वैसे। और मैंने आधी कटोरी चीनी ली है और इसमें डाली है दो इलायची और उनको पीस लिया है चीनी और इलायची को। देखिए दाल भी भूनकर ठंडी हो गई, रख दी थी मैंने। इसको भी मिक्सी में लेकर पीस लेंगे, बढ़िया सा फाइन पाउडर बनाएंगे इसका भी। देखिए बिल्कुल फाइन पाउडर बन गया है। कढ़ाई में फिर से एक चम्मच घी डालेंगे और घी जैसे ही मेल्ट होगा उसमें ये डाल देंगे जो हमने मूंग की दाल का पाउडर बनाकर रखा है। उसमें डालेंगे दो चम्मच मलाई, बड़े चम्मच, और थोड़ा सा दूध डालेंगे और चीनी। इन सबको बढ़िया से मिलाकर इसको भूनेंगे और इसमें जो भुने हुए खरबूजे के बीज हैं वो डाल देंगे। ऊपर से डालेंगे थोड़ा सा घी फिर से। और लीजिए मोदक का बैटर तैयार है। मोदक का सांचा लिया है मैंने और उसमें थोड़े से ड्राई फ्रूट्स लगाए हैं अंदर से, उसको ग्रीस किया है और उसमें ये जो हमने मिक्स तैयार किया है रख कर बना लेंगे। लीजिए हमारे मोदक तैयार हैं। ये दूसरी तरह से बनाया है मैंने, तो ये लीजिए ये सब तैयार हो गए। चलिए अब दूसरा मोदक बनाने की तैयारी करते हैं। उसके लिए मैंने लिया है बिस्किट, ये चॉकलेट बिस्किट है टाइगर। तो आप कोई भी बिस्किट ले सकते हैं, उसमें कोई बाउंडेशन नहीं है, जैसा भी आप चाहें, जो भी बिस्किट यूज़ करना चाहें वो ले सकते हैं। तो ये लीजिए बिस्किट को मैंने पीस लिया है मिक्सी में, बिल्कुल फाइन पाउडर करके। उसमें डाला है दो चम्मच कोको पाउडर, क्योंकि यहाँ पर हम ये चॉकलेट मोदक बना रहे हैं तो इसमें कोको पाउडर डालना ज़रूरी है। अगर आप ये नहीं बना रहे हैं तो वनीला भी डाल सकते हैं। और उसमें डाला है थोड़ा सा Condensed milk, करीब दो चम्मच Condensed milk डालकर इसको बढ़िया सा तैयार कर लेंगे डो। और ये लीजिए मैंने White chocolate और ब्राउन चॉकलेट दोनों ली है, उसको मेल्ट करने के लिए रख देंगे माइक्रोवेव में जब तक ये मेल्ट होगा।
तब तक हम वेट करेंगे और लीजिए ये मेल्ट हो गया है। तो अब हम मोदक बनाते हैं, सांचे में डालते हैं इसका बैटर। इस तरह से अच्छे से दबा दबा कर इसको, ये लीजिए, ये हमारा chocolate modak बनकर बिल्कुल रेडी है और देखने में ही कितना अच्छा लग रहा है। इसको जो White chocolate मैंने मेल्ट की है उसमें थोड़ा सा इसको डिप करेंगे। देखिए इस तरह से इसमें White chocolate थोड़ा सा डिप करके यूँ रख देंगे और ऊपर से आप चाहें तो इसमें Sugar balls डाल सकते हैं थोड़ा सा डेकोरेट करने के लिए, नहीं तो ये ऐसे भी बहुत अच्छे लगते हैं देखने में और खाने में। तो इनको बनाइए, एंजॉय कीजिए और मैं चलती हूँ अभी अपनी दूसरी तीसरी रेसिपी की तरफ। ये वीडियो थोड़ी सी लंबी है। ये लिया है मैंने नारियल का बुरादा, Desiccated coconut. आप नॉर्मल जो सूखा वाला नारियल आता है उसको भी ले सकते हैं, उसका ब्लैक वाला पार्ट छील कर फिर उसको मिक्सी में पीस लीजिए। तो मैंने ये लिया है, उसमें डाला है White chocolate का मेल्ट करके करीब आधी कटोरी होगी वो डाल दिया है। आप चाहें तो इसमें मलाई भी डाल सकते हैं फ्रेश, या फिर Condensed milk भी डाल सकते हैं। और कलर आप डालें अगर चाहें तो डालें, ये ऑप्शनल है। और डाला है इसमें मिल्क पाउडर, दो चम्मच मिल्क पाउडर डाला है। इससे थोड़ा सा मावे जैसा टेस्ट आ जाता है, थोड़ा सा अच्छा मिठाई वाला टेस्ट आता है इससे। इस तरह से सब कुछ डालकर अच्छे से मिला लिया है इसको। ये लीजिए डो रेडी हो गया है। सांचे में थोड़ा सा ड्राई फ्रूट्स रखा है और ये वाला डो लगाकर हम तैयार कर लेंगे। ये लीजिए, ये भी बनकर रेडी हो गए। ये बहुत ही जल्दी बन जाते हैं, आपको बिना गैस जलाए बिना किसी झंझट के बहुत ही जल्दी बहुत ही इजी बनते हैं। तो इनको आप चाहे जब चाहे बना सकते हैं। अब हम चलते हैं आखिरी रेसिपी की तरफ, जो है खजूर से बनने वाली है, जिसको मैं एक तरह से Sugar फ्री भी कह सकते हैं। इसमें मैंने Sugar का यूज़ नहीं किया है क्योंकि खजूर ऑलरेडी बहुत मीठे होते हैं। तो मैंने खजूर को छील कर उनकी गुठलियाँ निकाल कर अलग कर ली हैं इस तरह से सारी। फिर उसके बाद इसको हम मोदक में यूज़ करेंगे। अब मैंने ये ड्राई फ्रूट्स लिए हैं कुछ, काजू, बादाम, किशमिश और गरी और थोड़े मखाने। तो इनको मिक्सी में डालकर अच्छा सा फाइन पाउडर बनाया है इस तरह से। अब इसको किसी बड़े बाउल में निकाल लेंगे। उसके बाद जो हमने खजूर लिया था उसको भी इसी में डाल देंगे और अच्छे से इसको हाथों से मैश करेंगे, क्योंकि ये थोड़ा सा स्टिकी होता है तो ऐसे चम्मच से नहीं होगा। और इसमें डाला है थोड़ा सा मलाई।
अगर आपको नीड हो तो डालिएगा, नहीं तो वैसे इसमें ज़्यादा ज़रूरत नहीं पड़ती है। देखिए बिल्कुल सख्त डो बनकर रेडी हो गया है। तो फिर से वही हम मोदक का बनाने वाला सांचा लेंगे, मोल्ड, और उसमें इसको अच्छे से फिल करके और रेडी कर लेंगे। ये जितना ही टेस्टी उतना ही हेल्दी है, Sugar फ्री है, इसमें कोई Sugar का यूज़ नहीं है तो Sugar पेशेंट्स भी खा सकते हैं। और इसमें से कौन सा आपको अच्छा लगा ये मुझे कमेंट करके बताइएगा। और जो भी आपको अच्छा लगे उसको बनाकर ट्राई कीजिए। अपने गणपति बप्पा को भोग लगाइए, उनको प्यार से अपने घर में लाइए, उनको विराज करिए, विराजमान करिए अपने घर में। और इस तरह से बनाकर रोज़ कुछ नया भोग लगाइए। ये हैं पॉपी सीड्स। तो ये जो खजूर के मोदक बनाए थे उनको डेकोरेट करने के लिए मैंने इनको यूज़ किया है। और ये लीजिए, ये कितने प्यारे लग रहे हैं देखने में, कुछ अलग सा लग रहा है। इसको इस तरह से आप कर सकते हैं, चाहे तो आप पूरे में कर सकते हैं, मैंने हाफ में किया है। इस तरह से करते हुए सारे मोदक रेडी हो गए हैं। और देखिए कितने कलरफुल, कितने प्यारे लग रहे हैं। इनको आप खुद भी खाइए और अपने रिश्तेदारों में और अपने चाहने वालों में सबको खिलाइए, भगवान को भोग लगाइए, बनाइए और मुझे बताइए कि आपको कौन सा पसंद है। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इसी तरह की कुछ अच्छी अच्छी यूनिक सी रेसिपीज़ के लिए मेरे साथ बने रहिए और इस तरह से मैं आती रहूँगी कुछ।